बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं आपके सामने। Basic working of chiller plant chiller plant कैसे वर्क करता है, कैसे जो है कूलिंग प्लांट रूम से हमारे रूम तक, बिल्डिंग तक पहुंचती है, तो इस पे हम लोग आज डिस्कशन करेंगे इस। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। तो सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको चिलर का डायग्राम, चिलर का दिखाना चाहता हूँ कि एक्चुअल चिलर कैसा होता है। तो ये एक मैंने यॉर्क के चिलर का फ़ोटो यहाँ पे लिया है। आप ये देख रहे हैं इसका एक फ्रंट व्यू है और ये इसका बैक व्यू है। अगर आप सामने से देखेंगे तो चिलर आपको कुछ इस तरह का दिखेगा। चिलर में दोस्तों मेजर जो कंपोनेंट होते हैं, फोर कंपोनेंट होते हैं, चार कंपोनेंट। जो आपके घर में जो एसी लगी हुई है, चाहे वो हो या आपका वी ए वी हो, वी आर एफ हो, कोई सा भी हो, वेपन कंप्रेशर साइकिल उसमें होता है। उसके लिए चार कंपोनेंट उसमें होने बहुत ज़रूरी हैं, उनके बिना कूलिंग नहीं होगी। तो ये चार कंपोनेंट से ही ये चिलर बन, बनता है, जो आपको काफ़ी बड़ा दिख रहा होता है जब आप जब दे, देखते हैं Chiller plant रूम में जाते हैं। तो मैं आपको एक हल्का सा ब्रीफ कर दूं, इसमें मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा इसके कंपोनेंट पे और उसके हर एक कंपोनेंट क्या फंक्शन कैसे करता है। तो आप जैसे देख रहे हैं फ्रंट व्यू में एक इसका डिस्प्ले होता है, कंट्रोल पैनल होता है, जिससे हम चिलर को कमांड देते हैं, चिलर को चला कमांड मिलती है और वो फिर रन हो जाता है। उसके बाद ये वी एस डी होता है, जो कंप्रेसर कंप्रेसर होता है, ये आप कंप्रेसर देख रहे हैं, कंप्रेसर को जो है ये चलाता है, वेरिएबल स्पीड ड्राइव जिसको बोलते हैं, मोटर को उसकी रन करता है, मोटर कंप्रेसर को रन करती है। उसके बाद आप ये शेल देख रहे हैं, ये इवापोरेटर होता है और ये कंडेंसर शेल है और नीचे में एक्सपेंशन डिवाइस होता है जो एक्सपेंड रेफ्रिजरेंट को एक्सपेंड करता है, जिससे कूलिंग प्रोड्यूस होती है। इसका आप बैक व्यू देख रहे हैं, बैक व्यू में आपको ये दिख रहा है कि जो शेल है इसमें आप ये देख रहे होंगे दो इनलेट और आउटलेट दिख रहा है दोनों में। इसमें होता क्या है कि हम चिल्ड वाटर का कनेक्शन करते हैं और कंडेंसर वाटर का कनेक्शन करते हैं। यहाँ पे कोई ऐसा फ़ैन और ब्लोअर नहीं लगा हुआ होता है कि जो जिससे हमें रूम में कूलिंग मिलेगी और कंडेंसर में हीट रिजेक्ट हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पाइपिंग करते हैं। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हम क्या करते हैं। जैसे कि मैंने भी आपको दिखाया चिलर को, मैंने चिलर के मैंने अपना फोटो दिखाया, एक इसका डायग्राम आप देखेंगे, एक इवापोरेटर है, दो शेल आपको दिख रहा है, कंडेंसर है, ये ब्लैक सा कंप्रेसर है और इसके नीचे जो है एक्सपेंशन डिवाइस होता है। तो जो इवापोरेटर होता है उसमें हम चिल्ड वाटर की पाइपिंग करते हैं, चिल्ड वाटर को कनेक्ट करते हैं। चिल्ड वाटर की जो पाइपिंग होती है वो कम, उसमें एक कंडेंसर सॉरी पंप होता है, चिल्ड वाटर पंप होता है। चिल्ड वाटर पंप से होते हुए चिल्ड वाटर जो है ए एच यू के कूलिंग कॉइल तक जाता है, जिसकी की वीडियो हमने डाल भी रखी है ऑलरेडी, आप वो वीडियो को देखेंगे आपको बेटर समझ में आएगा। उसके बाद ए एच यू जो है वो एयर सर्कुलेट करता है रूम में। तो मेनली जो फंक्शन होता है, होता क्या है कि इसमें कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करता है, कंप्रेसर कंडेंसर में जाता है refrigerant, vapour high temperature high pressure vapour refrigerant condenser में जाता है, जहाँ पे ये हीट देता है वाटर को। अभी आप देख रहे हैं कंडेंसर पंप है, जब कंडेंसर पंप 85 डिग्री पे वाटर को ये इस कंडेंसर के थ्रू सर्कुलेट करेगा तो क्या होता है, कंडेंसर में जो जो वाटर जा रहा होता है वो रेफ्रिजरेंट के कांटेक्ट में आता है और रेफ्रिजरेंट से हीट ले लेता है और ख़ुद गर्म होकर यहाँ पे जैसे देखें 95 डिग्री फ़ारेनहाइट पे वो बाहर निकलता है और रेफ्रिजरेंट को वो कंडेंस कर देता है। रेफ्रिजरेंट फिर high temperature high high pressure liquid में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद फिर ये जो पानी हम इसी वाटर को अगेन यूज़ करते हैं, ठंडा करते हैं, वो क्या करते हैं, हम इसको कूलिंग टावर में भेजते हैं। कूलिंग टावर में एक फ़ैन लगा हुआ होता है, पानी यहाँ पे स्प्रे होता है, फ़ैन रन करता है, जिससे इवापोरेशन होता है और पानी ठंडा हो जाता है वापस से। ये डिज़ाइन होता है 95, 85, ये ऐसा टेम्परेचर नहीं है, टेम्परेचर कहीं कहीं वेरी भी कर सकता है, हर एक चीज मैन्युफैक्चर पे डिपेंड करता है ये। उसके बाद ये 85 पे देखेंगे वापस से आएगा कंडेंसर पंप में और फिर से होकर ये कंडेंसर से जाएगा। तो ये एक साइकिल जो है सर्कुलेट, एक साइकिल कंप्लीट हो जाती है, कंडेंसर साइकिल जिसको हम बोलते हैं। फिर इसके अंदर ए, ए, क्या होता है, रेफ्रिजरेंट कंडेंस होने के बाद वो जाएगा एक्सपेंशन डिवाइस में, एक्सपेंशन डिवाइस में जाएगा, एक्सपेंड होगा, जहाँ पर थ्रोटलिंग प्रोसेस होता है और जिससे रेफ्रिजरेंट का प्रेशर काफ़ी ड्रॉप हो जाएगा और टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है। वो डिपेंड करता है कि रेफ्रिजरेंट कौन सा है, आर ट्वेंटी टू है, आर वन थ्री फोर ए है, आर फोर वन जीरो है, कौन सा रेफ्रिजरेंट है उसके टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा कि फिर वो उस पर डिपेंड करेगा कि टेम्परेचर कितना डाउन होगा। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही रेफ्रिजरेंट ठंडा हो जाता है, रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। आप ये देख रहे हैं यहाँ पे चिल वाटर पंप लगा हुआ है, पंप क्या करेगा, पानी को सर्कुलेट करेगा, पानी को चिलर के अक्रॉस, एवापोरेटर के अक्रॉस सर्कुलेट कराएगा। तो क्या होगा, जब ये पानी आएगा, जैसे आप देख रहे हैं फिफ्टी डिग्री फ़ारेनहाइट पे जब पानी आएगा तो वो एवापोरेटर में रेफ्रिजरेंट से को हीट देगा और खुद ठंडा हो जाएगा, जिससे ठंडा होने के बाद वो आगे एएचयू में चला जाएगा और रेफ्रिजरेंट क्या होगा, हीट एब्जॉर्ब करके वो वेपर हो जाएगा और फिर से वो कंप्रेसर में चला जाएगा। इसलिए एक साइकिल आपकी देखा जाए रेफ्रिजरेंट साइकिल कंप्लीट कंप्लीट हो जाती है, जिसको हम वेपर कंप्रेशन साइकिल बोलते हैं, कंडेंसर साइकिल, और ये दूसरी चिल वाटर साइकिल। अब चिल्ड वाटर साइकिल में क्या होता है कि पानी ठंडा होने के बाद एएचयू में जाता है, एएचयू की कूलिंग कॉइल से होकर वो वापस निकलता है। बट एएचयू हमारा जैसे कि रन कर रहा होता है तो वो एयर जो होती है कूलिंग कॉइल के थ्रू सक होती है और एयर जो होती है वो खुद ठंडी हो जाती है और ठंडी होने के बाद वो रूम में जाती है। जब एयर ठंडी होती है तो क्या होता है, जब पानी एएचयू में से एएचयू की कूलिंग कॉइल से निकलता है तो वो उस एयर की हीट को लेकर खुद गर्म हो जाता है और फिर वापस से चिलर में पंप के थ्रू चला जाता है। तो एक ये साइकिल जो चिल वाटर की साइकिल आप देख रहे हैं, ये एक चिल वाटर की साइकिल इस तरह से कंप्लीट हो जाती है और फिर ठंडी एयर रूम में जाती है, जिससे हमें रूम में कंफर्टेबल टेम्परेचर मिलता है, ह्यूमिडिटी मिलती है। तो ये इस और ये इसको एयर साइकिल बोलते हैं। तो ये चार साइकिल इस तरह से सेंट्रलाइज्ड Chiller Plant में काम करता है। ये चार साइकिल के बिना जो है आपको कूलिंग नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे कि चिलर जो है, चिलर के अंदर जो वेपर कंप्रेशन साइकिल चल रही होती है उसके अंदर क्या कैसे वर्क कर रहा होता है। तो आप देखेंगे इसके सामने मैंने एक कट सेक्शन लिया है। ये एक कंप्रेसर है, ये एक कंडेंसर है जो शेल एंड ट्यूब कंडेंसर है। कंडेंसर और एवापोरेटर के भी काफ़ी टाइप्स होते हैं, कंप्रेसर के भी काफ़ी टाइप्स होते हैं। इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे और ये कैसे ऑपरेट करते हैं। अभी आप देखें एक सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर है, ये कंडेंसर है, शेल एंड ट्यूब कंडेंसर है, और ये एवापोरेटर भी शेल एंड ट्यूब है। आप इसमें देखेंगे एक ही ट्यूब जा रही है, ये ब्लू कलर की ट्यूब देख रहे हैं, और ये जो आपको ऑरेंज कलर का दिख रहा है ये रेफ्रिजरेंट है। तो होता क्या है कि जब कंप्रेसर क्या करता है, रेफ्रिजरेंट को एवापोरेटर से सक करके उसको कंप्रेस करके उसके टेम्परेचर को बढ़ा देता है और उसके प्रेशर को बढ़ा देता है, जिससे जो वेपर की कंडीशन होती है वो high temperature high pressure vapour हो जाता है, जिसको हम हॉट गैस बोलते हैं या डिस्चार्ज लाइन बोलते हैं। वो डिस्चार्ज लाइन से होने के बाद क्या होगा, वो कंडेंसर में जाएगा। अब कंडेंसर में जैसे कि मैंने बताया था कि कंडेंसर पंप लगा होता है जो कूलिंग टावर से पानी ठंडा होकर कंडेंसर में जाता है 85 डिग्री पे, और जैसे ही पानी इंटर करता है कॉयल में, इस कॉयल से आप देख रहे हैं रेफ्रिजरेंट जो कॉयल रेफ्रिजरेंट के अंदर डूबा हुआ है, फ्लड कर रहा है, रेफ्रिजरेंट के अंदर कॉयल के अंदर आपका कंडेंसर वाटर चल रहा है, तो वो क्या करेगा, रेफ्रिजरेंट से हीट को ले लेगा और खुद गर्म हो जाएगा। रेफ्रिजरेंट को वो क्या करेगा, कंडेंस कर देगा। यहाँ पे कंडेंसर में क्या होता है, लेटेंट हीट रिजेक्ट होती है। यहाँ पे रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, प्रेशर भी चेंज नहीं होता है, कांस्टेंट प्रेशर कांस्टेंट टेम्परेचर पे कंडेंसेशन होता है। तो ये क्या होता है, लेटेंट इसी लेटेंट हीट लेकर पानी खुद से ये गर्म हो जाएगा और गर्म होने के बाद वापस से कूलिंग टावर में जाएगा और फिर ठंडा होकर फिर से आएगा। तो ये इस तरह से कंडेंसर की साइकिल चलती रहेगी। अब आप जैसा कि आप देख रहे हैं रेफ्रिजरेंट अब कंडेंस हो गया हमारा, वो लिक्विड में कन्वर्ट होता है। कन्वर्ट होने के बाद एक्सपेंशन डिवाइस से होकर वो गुजरता है। एक्सपेंशन डिवाइस काफ़ी तरह के होते हैं, कैपिलरी ट्यूब होती है, थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन डिवाइस होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन डिवाइस होते हैं। तो जो चिलर में होता है वो मेनली इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंशन डिवाइस लगा होता है क्योंकि उसकी कैपेसिटी बड़ी होती है। तो आप एक्सपेंशन डिवाइस से ये जब रेफ्रिजरेंट हमारा एक्सपेंड होता है तो क्या होता है, low temperature low pressure liquid में कन्वर्ट हो जाएगा, उसका टेम्परेचर बिल्कुल लो हो जाएगा। और लो होने के बाद ये जाएगा कहाँ, एवापोरेटर में। अब जैसे ये एवापोरेटर में जाएंगे तो ये देखिए ये भी शेल एंड ट्यूब है, यहाँ पे बिल्कुल ठंडा चिल्ड रेफ्रिजरेंट होगा। तो अब क्या होगा, जब पानी इसमें आएगा, जब हमारा वाटर इसमें आएगा चिल्ड वाटर, ट्यूब्स, ट्यूब में आएगा। ट्यूब क्या होती है, रेफ्रिजरेंट के में बिल्कुल जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट होता है उसमें डूबी रहती है। तो जब ये पानी इससे होकर गुजरेगा, जब इसमें सर्कुलेट होगा ट्यूब में, तो वो क्या करेगा, रेफ्रिजरेंट को अपनी हीट दे देगा और खुद ठंडा हो जाएगा। और खुद ठंडा होकर पानी, ये देखें जैसे कि 54 डिग्री फ़ारेनहाइट पे एंट्री किया, 44 डिग्री फ़ारेनहाइट पे वो आउट हो रहा है। और ठंडा होने के बाद ये सीधा एचयू में जाएगा, एचयू में, एचयू की कूलिंग कॉइल में जाएगा और वहाँ एयर को ठंडी कर देगा। ठीक है दोस्तों, तो ये एक तरह से चिल्ड वाटर साइकिल चलेगी। बट रेफ्रिजरेंट क्या होगा, रेफ्रिजरेंट जब चिल्ड वाटर को ठंडा करेगा तो उस, उस केस में वो खुद क्या होगा, फिर से एवापोरेट हो जाएगा। उसकी में उसकी लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब करके वो खुद से जो है वेपराइज हो जाएगा। वेपराइज होने के बाद फिर से वो सक्शन के थ्रू कंप्रेसर में चला जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे रेफ्रिजरेंट वेपर कंप्रेशन साइकिल काम करती है चिलर में। चिलर दो तरह के तरह के होते हैं, एक वेपर कंप्रेशन साइकिल पे काम करता है और एक वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल पे काम करता है। तो वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल पे भी जो चिलर काम करता है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये इस तरह से आप समझ में आ गया होगा कि आपको चिलर किस तरह से पानी को ठंडा करता है और कूलिंग टावर फिर कंडेंसर लाइन में कैसे हीट रिजेक्ट होती है कूलिंग टावर में जाकर। तो ये एक बेसिक operation थी कि जो हर एक चिलर में ये चीज़ें होती रहती हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके कोई आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, दोस्तों के साथ आप वीडियो को शेयर करें और अगर चैनल पे पहली बार आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you दोस्तों।